हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में हम करेंगे Railway Group-D के पाँच व छः सितंबर को हुए पेपर का एनालिसिस, जिसमें तीनों शिफ्टों के पेपर को देखेंगे विथ एक्स्ट्रा फैक्ट। उसके साथ ही हम देखेंगे कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आगामी शिफ्ट के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। तो पहला क्वेश्चन है, 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बैठक भारत के किस राज्य में होगी? तो ये मई जून 2023 में मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में होगी। कहाँ होगी? मुंबई में। आईओसी के सदस्यों की आम बैठक हर साल कम से कम एक बार आयोजित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया में हाइड्रोजन से चलने वाली कार किस कंपनी ने लॉन्च की? तो ये की है टोयोटो ने। तो हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर चलने वाली देश की इस पहली कार को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया है। इस कार में एडवांस फ्यूल सेल लगाया गया है जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के मिश्रण से बिजली पैदा करता है और इसी बिजली से कार चलती है। उत्सर्जन के रूप में इस कार से सिर्फ पानी निकलता है। तो ये किस कंपनी ने लॉन्च किया है? ये टोयोटो ने लॉन्च किया है, देश की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराबैंगनी किरण से कौन सा कैंसर होता है? तो पराबैंगनी विकिरण से त्वचा का कैंसर होने का खतरा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूलैंड का अष्टक नियम क्या है? तो न्यूलैंड का अष्टक नियम के अनुसार जब तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है तो कहीं से भी शुरू होकर प्रत्येक आठवें तत्व के गुण पहले तत्व के गुणों के समान होते हैं, इसलिए इसे अष्टक नियम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान निकोबार के पास कौन सा ज्वालामुखी है? तो भारत में दो ज्वालामुखी है जो कि अंडमान निकोबार में है। तो पहला है वो बैरन ज्वालामुखी, वो कहाँ है? वो मध्य अंडमान में है, और दूसरा नारकोंडम ज्वालामुखी जो उत्तर अंडमान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देवनागरी लिपि का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये अनुच्छेद 3431 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडलीफ ने किस चीज़ की खोज की? तो उन्होंने तत्वों के आवर्त वर्गीकरण का प्रतिपादन किया। इस सारणी का प्रयोग कर उन्होंने उन तत्वों के गुणों का भी पता लगाया जिसकी उस उनके समय तक खोज नहीं हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में कुल कुल सहकारी बैंक कितने हैं? तो भारत में वर्तमान में कुल सहकारी बैंक 85 है, जिसमें 32 राज्य सहकारी बैंक है और 53 अनुसूचित शहरी सहकारी बैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी माह में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो जनवरी माह में सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो त्यौहार है वह मकर संक्रांति है। उसके साथ ही असम में बिहू मनाया जाता है, गुजरात में उत्तरायण, तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है, पंजाब में लोहड़ी और पश्चिम बंगाल में पौष संक्रांति मनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं को नौकरी के नियोजन में पुरुष से कम वेतन दिया जाए तो किसका हनन हो रहा है? तो ये समानता के अधिकार का हनन हो रहा है। किसी भी नागरिक को समानता का अधिकार क्या है? किसी भी नागरिक को उसके धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, कुल, जन्म स्थान या इनमें से किसी भी एक के आधार पर रोजगार में भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कैबिनेट प्रणाली किस देश से ली गई है? तो ये यूनाइटेड किंगडम से ली गई है। कैबिनेट प्रणाली को यूनाइटेड किंगडम से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली है? तो ये मुंबई से थाने के बीच में चली है, जो कि 34 किलोमीटर लंबी है और इसको अठारह में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा चलाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी किस कटाव के कारण मुड़ जाती है? तो नदी मृदा के अपरदन के कारण मुड़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है? तो इस नियम के अनुसार यदि हम अपने बाएं हाथ का अंगूठा, तर्जनी एवं मध्यमा को इस प्रकार संयोजित करें कि वह अपने एक दूसरे के लंबवत हो, तो मध्यमा जो है वो चालक में प्रवाहित धारा की दिशा को बताती है तथा तर्जनी अंगुली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है और अंगूठा चालक पर लगने वाले बल की दिशा को व्यक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोधकता किस पर डिपेंड करती है? तो ये तापमान पर डिपेंड करती है और चालक की प्रकृति पर, आकृति और आकार पर निर्भर नहीं करती है। प्रतिरोधकता आकृति और आकार आकार पर निर्भर नहीं करती है। प्रतिरोधकता की इकाई ओम मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनरेटर के शाफ्ट को अगर तेजी से घुमाया जाता है तो क्या होगा? तो चुंबकीय क्षेत्र बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1935 के अधिनियम को जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहकर बुलाया था? तो उन्होंने इसको दासता का नया चार्टर कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईएसएसएफ अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग खेल संघ विश्व कप 2022 में पुरुष 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किसने गोल्ड मेडल जीता? तो ये निशानेबाज अर्जुन बबूता ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1959 में किसने पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का सुझाव दिया? तो ये दिया था बलवंत राय मेहता ने। इन्होंने त्रिस्तरीय व्यवस्था का सुझाव दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल बहादुर शास्त्री संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में है। Next question, S O three plus H two O का प्रोडक्ट क्या बनेगा? तो ये बनेगा H two S O four. Next question है, पौधे कौन सी गैस का उत्सर्जन करते हैं जो मनुष्य के लिए हानिकारक होती है? तो वो होती है C O two gas. Next question, मौलिक कर्तव्य किस अनुच्छेद में है? तो ये भारतीय संविधान का अनुच्छेद 51 ए। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बार बार पूछ रहा है एग्जामिनर, तो इससे रिलेटेड जो भी है वो आप अच्छे से याद कर लीजिए। इसमें होता है सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान के 42वें संशोधन 1976 ईस्वी के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया। कब जोड़ा गया? 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंस संप्रदाय किस देवता से संबंधित है? तो ये निम्बार्क संप्रदाय से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएच मान से संबंधित प्रश्न था, आप देख लीजिए पीएच मान जो कि मानव शरीर का पीएच मान है 7.35 से 7.45, वैसे ही वृषा का पीएच मान 5 से 5.5, नींबू का पीएच मान 2.2 से 2.4 और सिरका का पीएच मान 2.5 से 3.4 और शराब का पीएच 2.8 से 3.8, मानव लार है वो 6.5 से 7.5, दूध का पीएच है वो 6.5, 6.4 है और मानव रक्त 7.4 पीएच है, आंसू का पीएच है 7.4। नेक्स्ट क्वेश्चन, अल्ट्रावायलेट रे से कौन सी बीमारी होती है? तो इससे होता है स्किन कैंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो ये है इरेथोस्थनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग टू की संयोजकता कितनी होती है? ये आवर्त सारणी से क्वेश्चन है, उसकी संयोजकता दो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2025 का महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच कहाँ होगा? ये होगा भारत में। ऐसे ही आगामी कुछ मैच है या जो भी आयोजन होने हैं वो इस प्रकार है। तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल पेरिस में होगा जो 2024 में होगा। वैसे ही चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल लॉस एंजल्स में अमेरिका में जो 2028 में होगा। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल ब्रिस्बेन जो कि 2032 में होगा। चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक बीजिंग में चीन में होगा। पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक इटली 2026 में होगा। वैसे ही नाइनटीथ एशियाई खेल झांग हांगझू चीन में होगा। चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक बीजिंग के चीन में हो, चीन में होगा। पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक इटली में होगा और नाइनटीन एशियाई खेल हांगझू चीन में होगा। राष्ट्रमंडल खेल बाईसवां बर्मिंघम इंग्लैंड 2022 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, च्यवनप्राश में किसका उपयोग किया जाता है? तो ये जो उपयोग होता है च्यवनप्राश में वो आंवला होता है, जिसमें फिलेंथस एम्बिका जिसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस धमनी में अशुद्ध रक्त प्रवाहित होता है? तो ये फुफ्फुसीय धमनी में होता है अशुद्ध रक्त प्रवाहित। नेक्स्ट क्वेश्चन, समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद चौदह से अठारह तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2021 में चिकित्सा के क्षेत्र में भटनागर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये डॉक्टर जीमन पन्नियमक्कल एवं डॉक्टर रोहित श्रीवास्तव को सम्मानित किया गया। ये किसके द्वारा दिया जाता है? ये सी एस आई आर के द्वारा जाता है, दिया जाता है। और 11 वैज्ञानिकों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 दिया गया। उसमें है गणित विज्ञान श्रेणी में डॉक्टर अनीस घोष व डॉक्टर साकेत सौरभ, भौतिक विज्ञान श्रेणी में डॉक्टर कनक शाह, पृथ्वी वायुमंडल महासागर व ग्रह विज्ञान श्रेणी में डॉक्टर विनय कुमार सेकिया, इंजीनियरिंग विज्ञान श्रेणी में डॉक्टर देवदीप मुखोपाध्याय, जीव विज्ञान श्रेणी में डॉक्टर अरुण कुमार शुक्ल व डॉक्टर अमित सिंह, रासायनिक विज्ञान श्रेणी में डॉक्टर कनिष्क विश्वास व doctor T Govind Raju. Next question, UNICEF ने किसके साथ मिलकर बच्चों के लिए एक पहल की शुरुआत की है? वह है नीति आयोग के साथ मिलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठ पूजा किस भगवान से संबंधित है? तो ये है सूर्य भगवान से संबंधित और छठ पूजा बिहार में मनाया जाता है, ये त्यौहार बिहार में मनाया जाता है। आम जनता सीधे किसके संपर्क में रहती है? तो ये स्थानीय स्वशासन के संपर्क में रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे भोजन स्टोर कहाँ करते हैं? तो पौधे है वो जड़ों में भोजन स्टोर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1919 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार से रिलेटेड क्वेश्चन था। इसमें क्या होता है, 1919 का भारत सरकार अधिनियम इंग्लैंड की संसद द्वारा पारित किया गया था। इस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है और उस समय लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। ऐसे ही दो उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार, इसमें भारत में सांप्रदायिक चुनाव की स्थापना को चिन्हित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भूगोल के जनक के रूप में जाना जाता है, तो ये है एराटोस्थनीज को भूगोल के जनक के रूप में जाना जाता है। एराटोस्थनीज को भूगोल के जनक के रूप में जाना जाना जाता है। वह भूगोल शब्द का प्रयोग करने वाले पहले व्यक्ति थे। ऐसे ही हिप्पोक्रेटस आधुनिक चिकित्सा के जनक माने जाते हैं और एराटोस्थनीज भूगोल के जनक है और हेरोडोटस इतिहास के जनक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोटोग्राफी में निम्नलिखित में से किस अम्ल का उपयोग किया जाता है? तो ये है एसिटिक अम्ल या सिट्रिक अम्ल का उपयोग किया जाता है। इन अम्लों का उपयोग विकासक की क्षारीय प्रकृति को निष्प्रभाव करने के लिए किया जाता है। एसिटिक अम्ल का सूत्र है C S three C W H. ये नारंगी, नींबू आदि जैसे फलों में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भ्रष्टाचार सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? 2022 में ये है 85वीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा किस अनुच्छेद में है? तो ये है 51 ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोकल लेंथ की एसआई यूनिट क्या है? तो ये मीटर होती है फोकल लेंथ की एसआई यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहते हैं? तो ये राइबोसोम्स को कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ीसा के कौन से त्योहार में नीम की लकड़ी काट कर देवता बनाया जाता है? तो ये त्योहार है नव कलेवर त्योहार, जिसमें नीम की लकड़ी काट कर देवता बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जगन्नाथ उत्सव में किस महीने में मूर्ति यात्रा के लिए निकाली जाती है? तो ये कौन से मास में निकाली जाती है? आषाढ़ माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो का मंदिर किन शासकों ने बनाया था? तो ये चंदेल शासकों ने खजुराहो का मंदिर बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोबेनियर के त्रिक नियम से कैल्शियम और बेरियम अणुभार का औसत कौन सा तत्व है? तो ये होता है स्ट्रोंटियम, जो कि कैल्शियम और बेरियम का औसत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन में कुल कितने अणु ऑक्सीजन के होते हैं? तो ये तीन अणु होते हैं, ओ थ्री, इसमें तीन अणु ऑक्सीजन के होते हैं। वॉशिंग सोडा, धोवन सोडा में कितने मॉलिक्यूल्स जल के होते हैं? ये होते हैं दस मॉलिक्यूल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मुद्रास्फीति बढ़ जाती है तो आरबीआई क्या करती है? तो ये रेपो रेट को बढ़ा देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू स्वराज पुस्तक किसने लिखी? तो ये महात्मा गांधी जी ने लिखी है। हिंदू स्वराज पुस्तक महात्मा गांधी जी ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2021 में किसने जीती? तो ये पंजाब यूनिवर्सिटी ने जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जैसे विधानमंडल में दो सदन होते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं द्विसदनीय विधानमंडल। भारत शासन अधिनियम 1919 में शुरुआत। राज्य जिनमें दो सदन वाली व्यवस्था है वह है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, बिहार और तेलंगाना। इनमें दो सदन वाली विधानमंडल है, द्विसदनीय विधानमंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियाँ कौन सी है? ऐसा क्वेश्चन आया था। तो इसकी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ कौन सी है वो देखिए, दिबांग, सुबनसिरी, लोहित, बराक नदी, धनसिरी नदी, मानस नदी, तोरसा नदी, संकोश नदी, तीस्ता और देसांग नदी, ये सारी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित है? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना औद्योगिक विकास पर आधारित थी। ऐसे ही अन्य पंचवर्षीय योजना जिसमें पहली पंचवर्षीय योजना कृषि पर, कृषि के विकास पर आधारित थी, जिसमें कृषि को प्राथमिकता दी गई थी। दूसरी में औद्योगिक विकास को, तीसरी पंचवर्षीय योजना योजना में अर्थव्यवस्था को गतिमान और आत्मनिर्भर बनाना था। चौथी पंचवर्षीय योजना में पहला स्थिरता के साथ विकास और दूसरा आत्मनिर्भरता की स्थिति प्राप्त करना था। वैसे ही पांचवी पंचवर्षीय योजना में कृषि को सर्वोच्च प्राथमिकता, इसके साथ इसके बाद उद्योग और खानों को वरीयता दी गई थी। वैसे ही छठी पंचवर्षीय योजना में क्या था? गरीबी उन्मूलन और तकनीकी आत्मनिर्भरता प्राप्त करना था। सेवंथ पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की स्थापना और रोजगार के पर्याप्त अवसर पैदा करना था। आठवीं पंचवर्षीय योजना में मानव संसाधन विकास जैसे रोजगार, शिक्षा और सर्वा सार्वजनिक स्वास्थ्य के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी। जैसे ही नौवीं पंचवर्षीय योजना में न्याय और समानता के साथ विकास को प्राथमिकता दी थी और दसवीं पंचवर्षीय योजना में अगले दस वर्षों में भारत की प्रति व्यक्ति आय को दुगुना करना था। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में तेज और अधिक समावेशी विकास को प्राथमिकता दी गई थी और बारहवीं पंचवर्षीय योजना में तेज, अधिक समावेशी और सतत विकास को प्राथमिकता दी गई थी। इन सबको आप देख लीजिए क्योंकि नेक्स्ट शिफ्ट में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों से साझा होती है? तो ये सात देशों के साथ स्थलीय सीमा को साझा करता है भारत, जिसमें बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान, इनके साथ में भारत अपनी बाउंड्री को साझा करता है और इनकी बाउंड्री जो है वो किलोमीटर्स में ये है, देख लीजिए बांग्लादेश की है चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर है, चाइना की है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर, पाकिस्तान की है तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर, नेपाल की है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, म्यांमार की है सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर, भूटान की है छः सौ निन्यानवे किलोमीटर और अफ़गानिस्तान की है एक सौ छः किलोमीटर। सबसे कम अफ़गानिस्तान की है और सबसे ज़्यादा बांग्लादेश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2014 में किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया? ये शास्त्रीय भाषा से रिलेटेड क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। तो कितनी भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा मिल चुका है? छह भाषाओं को। और 2014 में किस भाषा को दिया गया? ये है ओडिशा भाषा को। और वैसे ही 2004 में तमिल को मिला था शास्त्रीय भाषा का दर्जा, और संस्कृत को 2005 में मिला था, कन्नड़ को 2008 में, और तेलुगु को 2008 में, मलयालम को 2013 में और ओडिशा को 2014 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिचहत्तर जिलों में खेल का आयोजन किस राज्य ने करवाया? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य ने करवाया। उत्तर प्रदेश ने वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स के तहत यूपी के खेलों को बढ़ावा दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिवार न्यायालय विधेयक 2022 कब पारित हुआ? तो ये 26 जुलाई 2022 में लोकसभा एवं 4 अगस्त 2022 को राज्यसभा में पारित हुआ। हिमाचल प्रदेश और नागालैंड में पारिवारिक न्यायालयों की स्थापना के लिए परिवार न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में संशोधन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई बिल पास हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे अधिनियम या एक्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फेफड़ों में गुब्बारे जैसी संरचना होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कूपिका का कथन और निष्कर्ष से रिलेटेड क्वेश्चन था, जिसमें पहला कथन है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में दिशा एवं परिमाण दोनों होते हैं, और दूसरा है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ बंद रेखाएँ होती है। तो ये दोनों कथन सही है। मतलब चुंबकीय रेखाओं में दिशा व परिमाण दोनों होते हैं, साथ ही ये रेखाएँ बंद रेखाएँ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष विश्व तपेदिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 24 मार्च को मनाया जाता है और इसकी थीम थी invest to end TB save lives. Next question, 6 सितंबर की ऑल शिफ्ट का हम एनालिसिस करेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो ये लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। प्रधानमंत्री दुर्घटना बीमा योजना में कितनी राशि दी जाती है? तो ये एक से दो लाख रुपए दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किसानों की लगाम वृद्धि के लिए 1928 में कौन सा आंदोलन चलाया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदोली सत्याग्रह चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च 2022 में प्रतिष्ठित बोल्ट्जमान पदक से किसे सम्मानित किया गया? तो ये दीपक धर को सम्मानित किया गया। ये वर्तमान में Indian Institute of Science Education and Research Pune में कार्यरत है। ये अवार्ड स्टैटिक्स फिजिक्स के क्षेत्र में अच्छे काम के लिए दिया जाता है। Next question, IPL cricket tournament का पंद्रहवां संस्करण कब आयोजित किया गया? तो ये 2022 में किया गया और इसका टाइटल प्रायोजक टाटा समूह है। इसके विजेता है गुजरात टाइटंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये मैसूर कर्नाटक में स्थित है। Next question, P R Sreejesh का भारतीय हॉकी टीम में क्या रोल है? तो ये गोलकीपर है भारतीय हॉकी टीम में। इन्हें वर्ष 2021 में खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। वह 2022 में world game athlete of the year चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तृतीय क्षेत्र का विषय है? तो तृतीय क्षेत्र में कौन कौन से आते हैं? शिक्षा आता है, स्वास्थ्य आता है, परिवहन, संचार और बैंकिंग, ये तृतीय क्षेत्र में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो ये लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। अठारह में गवर्नर जनरल ऑफ रिपन द्वारा स्थानीय स्वशासन संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। तो इनके द्वारा क्या किया गया? स्थानीय स्वशासन संबंधी प्रस्ताव अठारह में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज व्यवस्था के लिए उन्नीस सौ नवासी में किस समिति का गठन किया गया था? तो ये पी के थुंगन समिति का। वैसे ही बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, जीवी के राव समिति और एल एम सिंघवी समिति। दोस्तों, इन समितियों को आप अच्छे से याद कर लीजिए विथ ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल व उसके स्रोतों को सुमेलित करने से रिलेटेड क्वेश्चन था, जिसमें नींबू है साइट्रिक एसिड, टमाटर में होता है ऑक्जेलिक एसिड, सिरका में होता है एसिटिक एसिड, सेब में होता है मोलिक मोलिक एसिड और अंगूर व इमली में होता है टार्ट्रिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है calcium sulphate hemihydrate. Next question है, कायिक प्रवर्धन इनमें से कौन नहीं करता है? तो इसमें है अंगूर है वो कि कायिक प्रवर्धन नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिगरेट मानव शरीर के किस अंग को नुकसान पहुंचाता है? तो सिगरेट है वो फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है। सिगरेट के धुएँ में मौजूद टार फेफड़ों में जमा होकर ब्लॉकेज पैदा करता है, जिससे थकान, ब्रीदलेसनेस, सीटी जैसी आवाज़ आने लगती है। सिगरेट के धुएँ में मौजूद कार्बन मोनोऑक्साइड गैस ब्लड में ऑक्सीजन लेवल को कम कर देता है, इससे शरीर के सभी अंगों को नुकसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2022 में एनआईपीईआर रिसर्च पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो ये किया मनसुख मंडाविया। ये कौन है? केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण तथा रसायन व उर्वरक मंत्री है। मंत्री मनसुख मंडाविया द्वारा एनआईपीईआर लॉन्च किया गया। एनआईपीईआर की फुल फॉर्म है National Institute of Pharmaceutical Education and Research. Next question है, भारत में त्रिस्तरीय पंचायत राज व्यवस्था का सुझाव किस समिति ने दिया? तो ये दिया बलवंत राय मेहता समिति 1957। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्व विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो ये है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला, प्राकृतिक गैस व पेट्रोल किस प्रकार के संसाधन है? तो ये है गैर नवीकरणीय संसाधन। गैर नवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं? वे प्राकृतिक संसाधन जिनका नवीकरण संभव नहीं है, जैसे उदाहरण जीवाश्म ऊर्जा संसाधन, तेल और कोयला, लोहा, सीसा, एल्यूमिनियम, यूरेनियम, खनिज आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाचा नेहरू ने किस अधिनियम को बिना इंजन व ब्रेक वाली मशीन के साथ तुलना करके दासता का चार्टर कहा? तो इन्होंने भारत सरकार अधिनियम 1935 को कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में केंद्र व राज्य सरकार के बीच कितनी कितनी सूची में शक्ति का बंटवारा किया गया है? तो केंद्र तथा राज्य सरकारों में विधायी शक्तियों के विभाजन के संबंध में सातवीं अनुसूची के अनुच्छेद 246 के अंतर्गत संविधान में तीन सूचियाँ अंकित की गई है, जिसमें संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची है। तो कितनी सूचियों में विभाजित किया गया है? तीन तीन सूचियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे अभिक्रियाएँ जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है क्या कहलाता है? ये कहलाता है द्विविस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवर्त सारणी के आधार पर सा रे पा गा मा पा के संगीत नोट किसने दिया? तो ये दिया न्यूलैंड का अष्टक नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस धातु का निष्कर्षण विद्युत अपघटन विधि से होता है? तो इसमें होता है सोडियम में, एल्यूमिनियम में और कैल्शियम में। इसमें किसी धातु का निष्कर्षण विद्युत अपघटन विधि द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दांत साफ करने के मंजन की प्रकृति कैसी होती है? तो ये मंजन क्षारीय प्रकृति के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी सर्किट में फ्यूज तार को किस क्रम में लगाया जाता है? तो ये श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोकैरियोटिक कोशिका के लिए कौन सा कथन है? कौन सा कथन सही था? तो उसमें देख लीजिए कि प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होती है। प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोई स्पष्ट केंद्रक नहीं होता है, केंद्र की पदार्थ कोशिका द्रव्य में बिखरे होते हैं और इसके उदाहरण है जीवाणु और नीले हरे शैवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुलाई 2022 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे कम उम्र में 100 छक्के लगाने वाले क्रिकेटर कौन है? तो ये है ऋषभ पंत। ऋषभ पंत भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे कम उम्र में 100 छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2022 में नेशनल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार भारत की साक्षरता दर क्या है? तो ये है 77.7%। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में पंचायती राज की शुरुआत कब हुई? तो राजस्थान में ये हुई थी 1959, जो जिला नागौर में स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च 2022 में किस राज्य ने 2022-27 के लिए नई खेल नीति का लॉन्च किया? तो ये गुजरात ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सींग वाला गेंडा किस राज्य में पाया जाता है? तो ये असम व पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। भारत में 91% गेंडे हैं, ज़्यादातर असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1876 में इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना किसने की? तो ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने अपने मित्र आनंद मोहन बोस के साथ की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या अधीनस्थ न्यायालय का कार्य है? तो अधीनस्थ न्यायालय उच्च न्यायालय के अधीन होते हैं, वह जिला व निम्न स्तरों पर कार्य करते हैं। ये न्यायालय उन मामलों की सुनवाई कर सकते हैं जिनमें अधिकतम सजा एक वर्ष से अधिक ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 18 का संबंध किससे है? तो ये उपाधियों के अंत से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोसार त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो लोसार त्योहार ये सिक्किम व असम में मनाया जाता है और अन्य राज्य जिसमें तिब्बत, नेपाल, भूटान का सबसे महत्वपूर्ण बौद्ध पर्व है। लोसार तिब्बत, नेपाल और भूटान में भी मनाया जाता है और अरुणाचल प्रदेश में मोनप्पा जन जनजाति मनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवर्त सारणी में कितने प्राकृतिक व कृत्रिम तत्व है? तो आवर्त सारणी में टोटल 118 तत्व है, जिसमें 94 प्राकृतिक है और 24 कृत्रिम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग किया जाता है। सिल्वर ब्रोमाइड सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर व ब्रोमीन में टूट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइक्लोपेंटेन में कितने सिग्मा व पाई बंध होते हैं? तो साइक्लोपेंटेन में पंद्रह सिग्मा व पाई बंध होते हैं और इसका फॉर्मूला है सी फाइव एच टेन। इसमें पाँच C C sigma bond and दस सी एच सिग्मा बॉन्ड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, अमरकंटक की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? तो नर्मदा व सोन नदियां अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मृदा अपरदन रोकने का एक तरीका है? तो इसमें वृक्षारोपण, समोच्च रेखीय जुताई और सीढ़ीनुमा खेती करके मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। Next question, international tiger day कब मनाया जाता है? तो ये उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम नरसिम्हा राव के समय ये एलपीजी रिफॉर्म किस पंचवर्षीय योजना में लागू हुआ था? तो ये आठवीं पंचवर्षीय योजना में लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने दलित बंधु योजना की शुरुआत किया है जिसमें एससी व एसटी समाज के व्यक्तियों को 10 लाख रुपए दिया जाता है? ये तेलंगाना सरकार ने स्टार्ट किया है। मार्च 2022 में किस राज्य की गोंड जनजाति को एसटी वर्ग में शामिल किया गया है? तो गोंड जनजाति को एसटी वर्ग में किस राज्य ने शामिल किया? ये उत्तर प्रदेश ने शामिल किया है। गोंड, धुरिया, नायक, ओझा, राजगोंड व पठारी को चार जिलों में शामिल किया गया है उत्तर प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामाख्या मंदिर कहाँ पर है? तो ये असम में है। तो असम में गुवाहाटी शहर के पश्चिम भाग में नीलाचल पहाड़ी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2022 में त्रिपुरा में कौन सा कोक बरोक या त्रिपुरी भाषा दिवस मनाया? तो ये कौन सा है इस बार का? चौवालीसवां मनाया है इन्होंने। कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ का है? तो ये आंध्र प्रदेश का है कुचिपुड़ी नृत्य। Next question, Bhadra wild life sanctuary कहाँ पर है? तो ये भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कर्नाटक में है। कर्नाटक राज्य के चिकमंगलूर जिले में स्थित बाघ के लिए संरक्षित क्षेत्र है। ये बाघ के लिए संरक्षित क्षेत्र है Bhadra wild life sanctuary. Next question, मार्च 2022 में चाइल्ड बजट प्रस्तुत करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना? तो ये मध्य प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 32 जिसे संवैधानिक उपचारों को संविधान का हृदय और आत्मा किसने कहा? तो ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था। वैसे ही ठाकुर दास भार्गव ने प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा था। Thank you दोस्तों।